हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक सीक्रेट ड्रिंक जिससे आपका पेट कम हो जाएगा और तीन ऐसी एक्सरसाइज अगर आप उसे करेंगे तो डेफिनेटली आप 8 दिन में अपना 2 से 3 किलो वज़न घटा सकते हैं। और अब मैं वही सीक्रेट ड्रिंक पी रही हूँ। इसकी रेसिपी मैं वीडियो के अंत में बताऊंगी, लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना। अब एक्सरसाइज देख लेते हैं। पहले तो आप आराम से बैठ जाएं, अपनी बॉडी को थोड़ा वार्म अप करें। जैसे सुबह उठते हैं तो एकदम बॉडी को हिलाने डुलाने में थोड़ा होता है, तो थोड़ा सा एक्सरसाइज करें, वार्म अप कर ले। वो आप वॉक भी कर सकते हैं, नहीं तो खड़े होकर आप पीटी वगैरह कर लें, उससे भी वार्म अप हो जाता है। तो इस तरह आप थोड़ा सा वार्म अप करने के बाद तीन एक्सरसाइज हैं। मैं तो एक ही सेट करके दिखाऊंगी आपको, क्योंकि अगर मैं तीनों सेट आपको करके दिखाऊं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो मैं एक सेट आपको करके दिखाऊंगी, आप उसी तरह करके तीन सेट करें इसके। और 8 दिन अगर आप लगातार करेंगे तो आपका वज़न 8 दिन में कम से कम है 2 किलो तो कम हो ही जाएगा, अगर आप एक अच्छी बैलेंस डाइट लेंगे। ऐसा नहीं है कि आप एक्सरसाइज कर रहे हैं और खा रहे हैं छोले भटूरे, तो ऐसे तो वज़न कम होगा नहीं। तो अगर आप चाहते हैं अपना वज़न कम करना तो अब जो मैं एक्सरसाइज बताऊंगी आप वो वाली एक्सरसाइज करना। अभी तो मैं ये वार्म अप ही कर रही थी अपनी बॉडी को थोड़ा सा। और सुबह उठते ही सबसे पहले मैं वही ड्रिंक पीती हूँ और उसके बाद मैं अब करती हूँ एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज के बाद पीती हूँ पानी। तो अभी मैं आपको बताती हूँ एक्सरसाइज। आप सीधे लेट जाएं और अब आपको करना क्या है, अपना बायां पैर और दायां हाथ ऐसा एक दूसरे को टच करना है 15 बार, 15 टाइम। तो जब आपका ये 15 टाइम हो जाएगा तब आपको दूसरा करना है। तो ऐसे ही आपको इधर वाला भी करना है, जो आप मतलब आपका राइट पैर और लेफ्ट हैंड। अब आप करेंगे राइट पैर और लेफ्ट हैंड, ठीक है। इस तरह आप करेंगे तो इससे देखो आपका पेट, जब आप पास लाते हैं दोनों चीज़ों को, पेट बिछता है, तो इतनी जल्दी पेट कम होगा। ये केवल pet ke liye exercise है। अगर इसे आप 8 दिन फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपका पेट कम हो जाएगा। 2 इंच तो कहीं नहीं गए, 2 इंच इतनी जल्दी घटेंगे आपके। और अगर वो ड्रिंक पियेंगे आप, जो मैं बताऊंगी वीडियो के एंड में।
तो मेरे फिफ्टीन फिफ्टीन टाइम हो गया है। अब मैं करती हूँ दूसरे नंबर की एक्सरसाइज। ऐसे पैरों को आप कुर्सी पे बैठने की मुद्रा में कर ले और ऐसे गर्दन को उठाते हुए, और नज़रों को थोड़ा ऊपर ही रखना है, ज़्यादा आगे को नहीं करना। देखो इस तरह जैसा मैं कर रही हूँ इसी तरह आप कर सकते हैं। ठीक है, ये भी आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम करना है और ये भी तीन बार करना है। और जो पैरों वाली एक्सरसाइज थी वो भी तीन टाइम करनी है। मैं आपको एक ही टाइम करके दिखा रही हूँ क्योंकि अगर मैं तीनों टाइम करके दिखाऊंगी तो आप कहेंगे वीडियो बहुत लंबी हो गई है। ठीक है, अब तीसरे नंबर की एक्सरसाइज कर लेते हैं। तो तीसरे नंबर की एक्सरसाइज करने के लिए आपको इस तरह घुटनों के बल, जैसे बच्चे घुटनों के बल आ जाते हैं, इस तरह आ जाना है और फिर वही आपको दोहराना है। आपका एक पैर इधर वाला, अपोजिट साइड वाला पैर और हैंड, ऐसे आप करते हुए, ऐसे इनकी घुटने और कोहनी मिलाते हुए फिफ्टीन टाइम इसको भी करें। ठीक है, अभी आपका बायां हाथ है और दायां पैर है। ठीक है, तो आप इस तरह मिलाते हुए इनको करें। अब आपका दायां हाथ और बायां पैर, इन्हें भी इस तरह मिलाएं फिफ्टीन टाइम। ये तीनों ही एक्सरसाइज आपकी पेट के लिए हैं, इनसे आपका पेट बहुत जल्दी कम हो जाएगा। ठीक है, अगर आप फॉलो करेंगे। और ये मैंने एक सेट करके आपको दिखाया है, एक सेट में पंद्रह पंद्रह रैप होते हैं और इसी तरह आप तीन सेट कर सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा <laughs> मतलब और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट पाना चाहते हैं तो आप चार सेट भी कर सकते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा रिलैक्स करने के लिए आप चाइल्ड पोज में बैठ जाएं इस तरह, घुटनों पे पेट को रखते हुए और सिर नीचे हाथ आगे। तो कुछ सेकंड के लिए आप इस मुद्रा में बैठ जाएं तो इससे भी आपके पेट को बहुत आराम मिलता है। और अभी मैं रिलैक्स होने के बाद बाकी के सेट कंप्लीट करूंगी। आप, मैंने वीडियो में रिकॉर्ड नहीं किए हैं बाकी के सेट क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, लेकिन मैंने तीन सेट पूरे अपने कंप्लीट किए थे। ठीक है, और अब मेरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। अब मैं बैठ के पीऊँगी पानी। दो गिलास तो मैंने पी लिया था और अभी भी ये बचा हुआ है। टोटल मैंने चार गिलास पानी पिया है। एक लीटर के समथिंग मैं पानी पी लेती हूँ सुबह एक्सरसाइज करने के बाद। तो ये मेरा फोर्थ नंबर गिलास मतलब है, मतलब चौथा गिलास पानी है जब से मैं उठी हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि सुबह सुबह ही मैं अपना एक से सवा लीटर पानी पी लूँ, तो इससे ना बॉडी अंदर से साफ़ हो जाती है, जो भी टॉक्सिन होते हैं वो निकल जाते हैं। तो पानी पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो मैं बिल्कुल रिलैक्स बैठ के पानी पी रही हूँ। और इससे पहले मैं वो ड्रिंक पी चुकी हूँ जो मैं आपको बता रही थी, एक ड्रिंक पीते हैं जिससे पेट जल्दी कम होता है। ये वाले मैंने चार गिलास पानी पी लिया है। आप जितना आराम से पी पाएँ उतना पिएँ, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और अब आ गया है मतलब नंबर कॉफ़ी का, क्योंकि एक्सरसाइज करके थोड़ी थक जाती हूँ तो मैं एक ब्लैक कॉफ़ी लेती हूँ। और इस ब्लैक कॉफ़ी में मैं डालती हूँ, मतलब आप डालिए, अगर 100 एम एल है मेरी कॉफ़ी तो उसमें 80 एम एल पानी होता है, 20 एम एल दूध और थोड़ी सी कॉफ़ी आधा चम्मच डाल के, और शुगर वगैरह मैं नहीं डालती, मैं इसको ऐसे ही पी लेती हूँ। लीजिए, पी लीजिए। और अब इसी समय पर आ गया है पेपर, तो मैं थोड़ी सी देर पेपर पढ़ूँगी। तो इस तरह ना बॉडी ना थोड़ी सी रिलैक्स हो जाती है, जो थकान वगैरह होती है कॉफ़ी पी लेती हूँ उससे मिट जाती है थोड़ी सी और रिलैक्स हो जाती हूँ। उसके बाद मैं अपना बाकी काम करती हूँ। और पेपर पढ़ना भी इतना ही ज़रूरी है क्योंकि दीन दुनिया में क्या हो रहा है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा टाइम पेपर को भी देती हूँ मैं सुबह 10 से 15-20 मिनट के समथिंग, उसके बाद ही बाकी काम शुरू होते हैं। और आप पेपर पढ़ते हुए आनंद लीजिए अपनी कॉफ़ी का। और जो आप ये ड्रिंक मैं आपको बताऊंगी अभी आगे, ये ड्रिंक अगर आप कंटिन्यू एक महीना पी लेंगे, वैसे तो आपको आठ ही दिन में फ़र्क लग जाएगा, अगर आप एक महीना पी लेंगे तो वाकई में ही आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं इसे लेती हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट हैं इसके और कोई नुकसान नहीं है। ये बहुत ही बहुत ही अच्छी चीज़ है आप, आपकी हेल्थ के लिए। तो अगर आपको अच्छा लगे तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। ऐसे ही कर लेना, बाकी चीज़ें भी तो हम खाते हैं, अगर हम कुछ हेल्दी चीज़ खा लेंगे और उससे हमें कुछ बेनिफिट हो रहा है तो क्या बुराई है उसमें। तो अभी देख लेते हैं कि हमें ये क्या बनाना है ड्रिंक के लिए, ठीक है। तो ये मैंने एक गिलास पानी लिया है, नॉर्मल पानी जो है, और कई बार मैं इसको रात को ही बना के रख देती हूँ। ये है chiya seed, ये आपको ग्रोसरी की दुकान पे मिल जाएंगे, नहीं तो ऑनलाइन आप परचेज कर लेना, मैंने ऑनलाइन मंगाए थे। और इसमें हाई प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, magnesium, calcium, omega three fatty acid, जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है वो इसमें सब पाया जाता है। इसे आप एक से दो चम्मच दिन भर में खा सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता। इसको सुपर फूड भी बोलते हैं।
इसमें सब चीज़ आपको मिलती हैं। तो इसे आप इस तरह, ये पानी में एकदम से नहीं घुलता है, ऊपर ऊपर तैरता रहता है। तो इसे आप इसे पानी में इस तरह घोलें और आधा पौना घंटा के लिए रख दें। जब आप रख देंगे तो इसके चारों तरफ ना एक जेल जैसी लेयर बन जाती है, जैसे जेल होता है तो लेयर सी बन जाती है, चिकने चिकने से दाने हो जाते हैं। उसके बाद इसे अगर आप वैसे खाना चाहते हैं छान के सलाद में डाल के या दही में डाल के वैसे भी खा सकते हैं, नहीं तो मैं तो ऐसे पानी में ही इसको पी लेती हूँ। तो देखो ये अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये एक घंटे बाद ऐसे हो जाते हैं और सारी रात आप भिगो कर रखेंगे तो भी ऐसे ही होंगे। वैसे एक ही घंटे में ये फूल जाते हैं अच्छे से, फिर ये ऐसे पानी में अच्छे से घुल मिल जाते हैं। अब मैं इसमें खुद पीऊँगी तो अब मैं दिखाती हूँ आपको कि मैं सुबह सुबह कैसे लेती हूँ इसको। मैं इसमें डालती हूँ आधा नींबू, और नींबू अगर आपको सूट नहीं करता तो आप ना लें नींबू, कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन मुझे अच्छे से सूट करता है नींबू तो मैं नींबू अधिकतर लेती हूँ। और इसमें मैं डाल लूँगी एक चम्मच शहद। ये मैंने पहले आधा चम्मच लिया था, आधा चम्मच और ले लिया है और मैं इसे अच्छे से घुला लूँगी और आप इसको इंजॉय करिए। और ये इनका कोई टेस्ट नहीं है, ना कड़वे लगते ना मीठे। अगर आपको पसंद आते हैं तो ज़रूर पीजिए। और मैं फिर मिलूँगी आपको नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और बाय बाय।